लेकिन आपने बेटी दी है मुझे, बेटी को भी सर आंखों पे रखती हूं मैं, और आपको भी बयासी हजार की बढ़त के साथ मैं जीती थी, और वहां से नरेंद्र जी भी अच्छे बहुमत के साथ जीते थे। मेरे से थोड़ी बहुत ज्यादा बढ़त हो तो बात मानना, और मेरे बलबूते पर नहीं कह रही हूं, यहां पे सूरजगढ़ के जो कार्यकर्ता बैठे हैं उनसे पूछ कर आई हूं कि मंच से हां भरूंगी, समधी है हमारा, वैसे तो हम लेने वाले हैं, कंबल और रुपये तो देने पड़ेंगे, पर वोट में कमी हम नहीं रखेंगे। मैं विनम्र प्रार्थना करती हूं आपसे, बहुत सारे मेरे फोन पे फोन आते हैं, मैं आप तक पहुंचने की कोशिश तो करूंगी, लेकिन जिस तरह से मेरा साथ आपने उस समय दिया था, आपने एक शुरुआत भाजपा की की थी, आपने कमल का फूल खिलाया था, आपने मोदी जी को मेरे माध्यम से देश का प्रधानमंत्री पहली बार बनाया था, तो हमारा जिम्मा है कि मोदी जी को 25 की 25 सीट मिलने वाली है, उनमें झुंझुनू भी गिनती में आए। और जो सामने प्रत्याशी खड़े हैं, देखे वाले हैं, बहुत दिन 50 वर्ष आपने उनको अवसर दे दिए, अब किसानों के दूसरे बेटे बेटियों को भी मौका दीजिए। shubhkaranchoudhary जमीन से उठा आदमी है, गरीब किसान का बेटा है। अब आज प्रधानमंत्री जी का भाषण था उस समय, और झुंझुनू की मिट्टी को मस्तक पे धारण करना चाहता हूं, ये हमारे लिए फक्र की बात थी कि देश का प्रधानमंत्री ये बात इस धरती पे बोलता है। 2014 से पहले यहां कमल का फूल नहीं खिला था और आपका प्रत्याशी लोकसभा में नहीं जा पाया था। लंबा समय आपने एक परिवार को लोकसभा में जाने का दिया था, आपको सब ध्यान में है ये बात। पर 2014 में जब मैं गई तो शेखावाटी की एक रेल चलती थी, जाखड़ एक्सप्रेस, 9 साल से बंद पड़ी थी, पड़ी थी कि नहीं? अभी जिक्र कर रहे थे हमारे विधायक साहब कॉपर प्रोजेक्ट का, दुनिया का सबसे सर्व-, सर्वश्रेष्ठ तांबा निकलता है, लेकिन उनके ही कार्यकाल में उस प्रोजेक्ट को निजी हाथों में दे दिया।
और झुंझुनू का एक व्यक्ति भी आज मजदूर भी वहां न, लग नहीं पा रहा है। मैं आपको धर्मपाल जी कहना चाहूंगी, तीन महीने से वहां कर्मचारी हड़ताल पे बैठे थे, वेतन नहीं मिला था। लोकसभा में मेरा सवाल लगा और उनको तीन महीने का वेतन मिला और ताले लगने से ये प्रोजेक्ट बचा। एक बात बचपन से हम सुनते आ रहे थे, नहर को पानी। मैं आपको याद दिलाना चाहती हूं, मेरी विधानसभा सूरजगढ़ के अंतिम छोर का एक गांव, किसी को चलना हो देखना हो तो मेरी गाड़ी में बैठे मेरे साथ चले चुडीना, और वहां पे न जाने कौन से सन में पत्थर लगा हुआ है, शिलान्यास हो गया था नहर का, यमुना के पानी का। कितने साल पहले हर बार चुनाव आता था, नहर को पानी लावांगा, इस बात पे आप वोट डालते आ रहे थे। चौदह में मैंने ये लड़ाई प्रारंभ की और मेरे बाद सांसद महोदय बैठे हैं, ये भी लगातार लड़ते रहे उस बात के लिए। मैं धन्यवाद देना चाहती हूं, हाल ही में बनी राजस्थान की सरकार के मुख्यमंत्री आदरणीय भजन लाल जी को सौ दिन की कार्य योजना में यमुना के पानी का सवाल अनसुलझा सुलझाने को भी रखा था। आदरणीय गजेंद्र सिंह जी और सबने, हमारे सीपी जोशी जी, सबने मिलकर ये बात सिरे चढ़ाई, एमओयू हो गया दोस्तों। अब इनका एक मुद्दा तो खत्म हो गया पानी वाला। मैंने तो कभी बिल्ली मंगल गाते देखा नहीं। मंत्रालय भी रहा है, बड़ा बड़े विभाग भी रहे, विभागों के मालिक भी रहे। मैंने तो विधानसभा में भी कभी एक सवाल उठाते कांग्रेस के प्रत्याशी को देखा नहीं। आपने देखा हो तो बताओ। लोकसभा में काम करना नॉट इजी, बहुत डिफिकल्ट बात है। लोकसभा में सवाल उठाने से पहले भी वहां सांसद की जानकारी में सैकड़ों चीजें होनी चाहिए। वो देश का सर्वोच्च सदन है, बोलने के लिए थोड़ा कलेजा मजबूत चाहिए।
चौदह से सत्रह तक हर दिन, आज आज भी आप नेट पे सर्च करके देखते, देख सकते हो कौन कौन से सवाल मैंने लगाए और कौन कौन से नरेंद्र जी ने लगाए। शुभकरण जी, बहुत बड़ा चैलेंज है आपके सामने। बातों से जिले की जनता का पेट नहीं भरेगा। हमको एमडीआर चाहिए, सड़कें चाहिए, पानी चाहिए और गांव की कनेक्टिविटी आज भी नहीं है। मेरे समय मैंने 132 एमडीआर मंजूर कराई थी। शुभकर्ण जी, सड़कों का जाल चाहिए। यहां का किसान हर बार लड़ता है, प्राकृतिक आपदाओं के खिलाफ भी, बिजली के खिलाफ भी अनेकों आंदोलन किए और बालूराम जी शहीद हो गए थे। आप में से बहुत लोग इस बात के गवाह हैं। तो ऐसा ये जिला फैसला तो भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में करेगा, क्योंकि मोदी जी की गारंटी में विश्वास है हमको। 2014 से पहले जब आदरणीय मोदी जी पहली बार प्रधानमंत्री बने थे, इससे पहले का सीन मेरे भाइयों आपको याद होगा। हमारी साख पश्चिम के देशों में भिखमंगों की थी, अदनंगों की थी, पिछड़े लोगों की थी। और लोग अगर आते भी थे भारत में तो मजे लेते थे हमारे, हंसी उड़ाते थे हमारी, खिल्ली उड़ाते थे हमारी। आज चौदह के बाद और तेईस में हम खड़े हैं, अंतर दिखाई दे रहा है कि नहीं दे रहा है? भारत के साथ मित्रता करना चाहते हैं आज सब देश, लेकिन आपने बेटी दी है मुझे, बेटी को भी सर आंखों पर रखती हूं मैं, और आपको भी बयासी हजार की बढ़त के साथ मैं जीती थी और वहां से नरेंद्र जी भी अच्छे बहुमत के साथ जीते थे। मेरे से थोड़ी बहुत ज्यादा बढ़त हो तो बात मानना, और मेरे बलबूते पर नहीं कह रही हूं, यहां पे सूरजगढ़ के जो कार्यकर्ता बैठे हैं उनसे पूछ कर आई हूं कि मंच से हां भरूंगी, समधी है हमारा, वैसे तो हम लेने वाले हैं, कंबल और रुपये तो देने पड़ेंगे, पर वोट में कमी हम नहीं रखेंगे।
मैं विनम्र प्रार्थना करती हूं आपसे, बहुत सारे मेरे फोन पे फोन आते हैं, मैं आप तक पहुंचने की कोशिश तो करूंगी, लेकिन जिस तरह से मेरा साथ आपने उस समय दिया था, आपने एक शुरुआत भाजपा की की थी, आपने कमल का फूल खिलाया था, आपने मोदी जी को मेरे माध्यम से देश का प्रधानमंत्री पहली बार बनाया था, तो हमारा जिम्मा है कि मोदी जी को 25 की 25 सीट मिलने वाली है, उनमें झुंझुनू भी गिनती में आए। और जो सामने प्रत्याशी खड़े हैं, देखे वाले हैं, बहुत दिन 50 वर्ष आपने उनको अवसर दे दिए, अब किसानों के दूसरे बेटे बेटियों को भी मौका दीजिए। Shubhkaranchoudhary जमीन से उठा आदमी है, गरीब किसान का बेटा है, आवाज।